अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुवैत से कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहे हैं यहाँ पे लेबर को लेकर के, लेबर कैटेगरी से। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। कुवैत से सभी खबर देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों बात कर लेते हैं कुवैत से जो पहली अपडेट है, आपको बता दें कि कुवैत का जो public authority of man power है उनके तरफ से कुछ कंपनियां हैं जिन्होंने कि अपना नया VISA के लिए लेटर डाल रखा है, यानी कि रिक्वेस्ट डाल रखा है। उनको लेकर के कुवैत होम मिनिस्ट्री की तरफ से बताया गया है कि बहुत सारे ऐसे लेटर है कंपनी का, वर्करों का, जो कि पेंडिंग में है, जिनको लेकर के जल्द ही एक फैसला लिया जाएगा और उसके ऊपर भी कार्य किया जाएगा। यहाँ पे दोस्तों लेबर का जो कैटेगरी बताया गया है, आपको बता दें कि इंक्लूडिंग प्राइवेट एजुकेशन सेक्टर है, उसके बाद रेस्टोरेंट है, फूड कंपनीज है, गार्ड एंड सिक्योरिटी वर्कर है, क्लीनर है, क्लर्क है और उनके साथ ही बहुत सारे ऐसे कंपनी है जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पे लेबर से काम करवाते हैं। और उनके साथ ही यहाँ पे फिशरमैन एंड फार्मर का भी जो नया VISA है उनको लेकर के भी है। दोस्तों बता दें कि कुवैत के अंदर कोरोना लॉकडाउन के कारण अभी तक सभी जो काम है वो नॉर्मल तरीके से नहीं हुआ है। अभी भी बहुत सारा ऐसा साइट है जो कि पेंडिंग में पड़ा हुआ है, जहां से जो नया VISA अभी भी इशू नहीं हो रहा है। कुवैत के अंदर कुछ ऐसे फील्ड है जहां से कि नया VISA इशू हो रहा है, जैसे कि फार्मर यानी कि कुवैत के अंदर जो भी खेती बाड़ी के काम में आना चाहते हैं उनके लिए VISA इशू हो रहा है। फिर या तो फिर कुवैत के अंदर जो बेकरी वगैरह है, जहाँ बिस्किट वगैरह का काम होता है या फिर सप्लाई वगैरह का काम होता है, उस विभाग में भी लोग आ सकते हैं। लेकिन दोस्तों अभी भी आपको बता दें कि जैसे कि होटल का जॉब है और भी बहुत सारे ऐसे कंपनी हैं जो कि सोन वाले वर्कर को बुलाते हैं, वहां का काम अभी भी पेंडिंग में पड़ा हुआ है। दोस्तों कुवैत मैन पावर के तरफ से एक बहुत ही अच्छा अपडेट दिया गया है, सभी लेबर्स के लिए अच्छी अपडेट है। बताया गया है कि गया है कि सभी कंपनी को निर्देश दिया जाता है कि सभी कंपनी जो लेबर्स का राइट बनता है, यानी कि उनका सैलरी और फिर जो एकामा VISA वगैरह का जो भी प्रॉब्लम है, यानी कि लेबर के साथ उन्हें उनका सभी प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहिए। अगर किसी भी लेबर के साथ में ज़्यादती होता है, उनको सैलरी समय से नहीं मिलता है, तो उस कंपनी के साथ भी एक्शन लिया जाएगा। दोस्तों बता दें कि हाल ही में कुछ दिन पहले ऐसा हुआ था, जिसके बाद वो कंपनी बहुत सारे ऐसे लेबर था कि सैलरी नहीं दे रहा था, लेकिन जब ये मैटर मीडिया के अंदर आया, जो कुवैत का मीडिया है, उसके बाद कुवैत गवर्नमेंट यानी कि कुवैत का जो public authority of man power है उनके तरफ से एक बड़ा एक्शन लिया गया और जितने भी वर्कर का पेंडिंग सैलरी था वो दिलाया गया और साथ में सभी का पासपोर्ट वगैरह भी, और उसके बाद वो लोग सफ़र गए। तो दोस्तों ये अच्छी अपडेट है कुवैत मिनिस्ट्री की तरफ से कि लेबर के फेयर में बहुत ही अच्छा अपडेट दिया गया है। कुवैत से अगली अपडेट दोस्तों बता दें कि कुवैत के अंदर जिसको दूसरा डोज भी कंप्लीट हो गया है वैक्सीन का, उन्हें ज़रूरी है कि बूस्टर डोज लगवा ले। खासतौर से दोस्तों उन लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट मैसेज है जो लोग अभी कुवैत से सफ़र जाते हैं इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान कहीं भी जाते हैं, अगर आपका सेकेंड डोज लगे हुए छः महीना हो चुका है तो कुवैत के अंदर बूस्टर डोज लगा लें। यहाँ पे जो कुवैत का मिनिस्ट्री ऑफ़ हेल्थ है, डॉक्टर अब्दुल्ला अल सनद के द्वारा बताया गया है कि सभी प्रवासी सिटीजन को चाहिए कि बूस्टर डोज वैक्सीन लगा ले। इससे दोस्तों ये फ़ायदा होगा कि अगर आप साफर जाते हो, साफर से वापस आने तक अगर कुवैत में कोई केस बढ़ गया, अगर कुवैत गवर्नमेंट की तरफ़ से ये ज़रूरी कर दिया कि आपको तीसरा डोज यानी कि बूस्टर डोज लगवाना ही पड़ेगा तो आप साफर जा सकते हो या फिर इंडिया से रिटर्न आ सकते हो। इसीलिए दोस्तों जो लोग भी कुवैत से अभी साफर जा रहे हैं, अगर आप लगा लेते हैं बूस्टर डोज तो फ्यूचर यानी कि आगे के लिए अच्छा होगा, कुवैत में आने जाने के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। दोस्तों कुवैत से ये कुछ अपडेट था। कुवैत से सभी खबर देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं दोस्तों कुवैत से अगली अपडेट के।